हरी ओम शिरी गणेशा आइन में बोल सियापति राम चंद्र की जै पवन सुत हनुमान की जै शिरी रादे शाम रामायन में लंका दहन का परसांग शुरू हो रहा है जो के दो भाबों में आएगा सीता जी ने जब दिया सचा शिरवाद प्रमुदित शिरिवज रंग ने पाया प्रेम प्रसाद श्री मुख की शुब आशीष सुनकर अजनी लाल आनंद हुए पहले जैसे थे कृपापात अब उससे यह चौचंद हुए फिर प्रेम में ऐसे डूब गए कुछ का नहीं खामोश हुए पाकर के शक्ती जूमने लगे पाकर के भक्ती मद होश हुए शीष नाए बोले बचन थोड़ी देर के बाद जनम सुफल मेरा हुआ पाया आशीरवाद हे माता या बया क्यों एक बिनती है मुझको कुछ भूख सताती है यह पेड़ फलों से लदे देख तबियत मेरी लल चाती है जो रखवाली माली है या सो किसी का मुझको गह नहीं जब कृपाद रिष्टी माता की है फिर कोई भी संशै नहीं देख बुद्धी और वीरता बोली सीता जाओ शिरी रगपती का नाम ले मीठे फल खाओ आग्यापा करमात की चर्ण नवा करमात राम चंद्र का नाम ले तुर्त चलेख पिनात जिस डाली पर डाली निगाह वे डाली फिर डाली न रही फल फूल तोड सब फैंक दिये सब जीजर दी लाली न रही खुश हो हो कर किलकार मार बीक्षों को जड से हिलाने लगे जल दी जल दी से चाट चाट मीठे मीठे फल खाने लगे फल खा कर पेड उखाडत थे फिर सिंधु में उन्हें बहाते थे जो रख वाली माली थे वां सो मार के उन्हें बगाते थे पहरे वाले बागवान जब के हुए लचार रावन के दरवार में जाकर करीपकार स्वामी एक बानर आया है वह बाग शोक उजाड रहा पल खाने की कुछ बात नहीं पर वह तो पेड उखाड रहा बानर है नहीं बला है वह या प्रलेक वह हलकारा है बागी चे को विसमारा है और हम सब को वसमारा है रखवालों की तेर सुन हुकम दिया दशमात जाओ बगादों की इशको अगनित वट की एसात निस्चर आते हैं बहुत देखा जब हनुमान ब्रिक्ष इला कर जोर से गरजे मेग समान सुनते ही शवद निस्चर लर्जे परदे कानों के फटने लगे बज रंग ने रंग वो दिखलाए बद रंग हुए मूँ फिरने लगे कुछ मीज दिये कुछ खूंद दिये कुछ पेड गिराए गिराए दिये कुछ पकड सिंदु में फेक दिये कुछ पूँच में बांध मिटाए दिये बज रंगी ने रण रंगी ने ख्रण में सेना बरवाद करी कुछ बचे खुचे अध्मरों ने फिर रावन पैजा फरियाद करी रावन को दित हुआ सुन तेर दूसरी बार उसी समय सेना सहित भेजा अक्ष कुआर इदर वली बज रंग ने उड़ती दे की धूर समझा मन में बस तभी अब की है एक शूर फिर अट हास करके गरजे थी तर्ज नहीं अंदाज नया एक ब्रिक्ष उखाडाय और मारा बेचारे का मूँ लोट जया जट पेड से तत क्षण कूद पड़े और घरदन पकड दिया जट का एक लात लगाई चाती पर फट गया कले जा यक्षे का बज रंग शेर की मूर्ती देख वकरी की धर मिमी आने लगा जीवात मांदे से यक्षे की बस जलदी जलदी जाने लगा तब जुके सेहन पर पवनतने मानों शोनित के प्यासे हैं रिपू लगे बिलाने योंगो या पानी के पोच बताशे हैं चुटकी में चुटकुट शत्रु एक्षण भर को प्रल्य दिखाई दी कुछ जान चुग के भाग चले जाके फिर वहां दुहाई दी रावन ने फर्याद जब सुनीती सरीवार अक्ष कुमर की मृत्यु सुन बोला जरा विचार इंद्रजीत वेटा उठो अभी सीक्षण जाओ विक्टवान रा है कोई फक्ड यहां पर लाओ देखूंगा मैं कौन है ऐसा फानीदार जिसने मेरे अक्ष को औरण में दिया सहार देख इंद्रजीत को उदर हसे पवन के पूत ताड लिया अब की दफा आता है यमदू फिर गर्ज तरज तरवर युखाड यक वार वार भरपूर किया रतवान सहित गोडे मारे रत तोड के चकना जूर किया थे साथ अंग रक्षक जितने बज रंग वली ने सब मारे फिर इंद्रजीत के पास जाए जैराग विंद के किलकारे मुष्टिक प्रार कर चाती पै चड़ गए ब्रिक्ष पै कपिराई उस इंद्रजीत से योधा को मुक्का खा के उरचायाई जब जगात जगते ही उसने हर तरह से अपनी माया की बज रंग वली से वशन चला सब दूरी में मिल गई चाला की चड़े हुए थे ब्रिक्ष पै पवन पूत कपिराई इंद्रजीत था भूमी पै बोलाई ओ जुंजलाई डाली डाली दोड कर क्यों दिखलाता चाल बंदी करता हूँ अभी अपने लिए संभाल मैं इंद्रजीत कहलाता हूँ और मेगनाद है नाम मिरा शत्रू परण में जै पाना यह रहा सदा से काम मिरा पर आज खेर है यह तुझको यमलोक नहीं पहुचाँगा संख शिरिमान पिताजी के बंदी करके ले जाऊंगा अनुमत बोले किसलिए करता कोरी बात कहने से क्या लाब है दिखाया कुछ करमात यदि तुझसे कुछ हो सके नहीं तो बाप को अपने बुलवा ले क्यों खड़ा हुआ मूतकता है कुछ और भी वाले चमका ले तेरा मेरा संग्राम है क्या मैं तुझको केल किलाता हूं तु मेग नाद केलाता है मैं राम दास केलाता हूं तु इंद्र जीत चल वाला है मैं काम जीत वल वाला हूं तु दीपक लेकर चलता है मैं राम आशे उजे आला हूं बिगड उठा ये बात सुन वे दश शीश कुमार ब्रह्म अस्त्र लेकर कहा रोक ये मेरा बार मुझे को तो तुझे बांधना है सो अभी बांध ले जाऊंगा दस बीस नहीं मैं सो पचास कर तब अपने दिखलांगा तु योदा है संदे नहीं शूरता तेरी मैं जानता हूं ले ब्रह्म फांसे अब फैकता हूं और इसमें तुझे बांधता हूं कहा अंजनी लाल ने अब ना रहा संग्रांग बंधन है यह धर्म का बलका अब क्या काम यह ब्रह्म अस्त्र यह ब्रह्म फांस यह ब्रह्म बान है ब्रह्मा का मैं इसे काट सहता हूं पर इसमें अपमान है ब्रह्मा का जिन राम चंद्र पुर्शोतम को ज्यानी जन निश्दिन रखते हैं जिन का की नाम लेने ही से संसार के बंधन कटते हैं फिर यह बंधन क्या है लेकिन कुछ अद्व धर्म का है इसमें अतेव स्वामी के कार यहे तु यह सेवक बंधता है इसमें यह कहकर बंधी हुए स्वैम भीक्षों के डाले छोड़ दिये बंधते बंध देवी नाहर ने बीसों के कलेजे तोड़ दिये रावन के दरवार में पहुँचे जबीक पीश देख इने क्रोधी तु आय और बोला दस शिश तू कौन कहां का है बंधरे कुछ अपना पता बता दे तू क्यों भाग उजाड़ा है मेरा क्या कारण था बतला दे तू तूने लंका के राजा क्या क्या नाम कान से सुना नहीं इस कदर ढीठ और निडर हुआ मेरे प्रताप से डरा नहीं मारा है अक्ष कुवर मेरा बतला तेरा क्या हाल करूं तू ही न्याई बन कर कह दे किस तरह तुझे पामाल करूं ब्रह्म अश्त्र से मुक्त हो बोले शिरी हनुमान राजन मेरी बात को सुनो लगा कर कान सचिदानंद सर्वदानंद बलबुद्धि सिंदु निर्द्वंद है जो रगुनंदन रगुवर रागवेंद शिरी रामचंद्र सुककंद है जो जो उतपत्ती स्थिती प्रले रूप पालक पोशक साहारत है ब्रिकुटी में जिन के विदी हरी हर संसार कार्य परिचालक है जो दशरत जिर विहारी हैं कहलाते हैं रगुकुल भूशन हरी जीती जिन पे शूपन का और बधे जिनोंने कर दूशन फिर और याद कर लो जिन की नारी को हर के लाए हो मैं उन्ही राम का सेवक हूँ तुम जिन से वैर बढ़ाए हो मैं इस लंका में आया था माता का बता लगाने को कितने में भूख लगी मुझे को जी लल चाया फल खाने को मेहमान की तुमने ख़वर न ली क्या खूब तुमारी खसलत है फल खाके पेड तोड़ता है बानर की तो यह आदत है स्वामी भोजन पा लेता है तब दास प्रसादी पाते हैं इस कारण भोजन से पहले बगवान को भोग लगाते हैं मैंने शिरी रामा पर पन करके उन ब्रीक्षों से फल खाए हैं अधिकारन तुमें प्रसादी का इस कारण तोड़ बहाए हैं शिरी मान जरातों करें द्यान सबको अपना तन प्यारा है निस्चरों ने जब मुझे को मारा तो मैंने उनको मारा है अब मेरी कुछ प्रातना सुनिये ध्यान लगाई बिना कहें बनती नहीं समय में पहुंचा आई शिरी सीता मा का दुख दे कर तुम भारी भूल कर रहे हो संसार में अपयश को लेके बिनाई मौत बर रहे हो सब पीछे से पच्चताते हैं जो हैं विशेश गुसा वाले सनिक्त प्रलेका है प्रवेश चैतन्य हो एलंका वाले अतेव उचित है वेर छोड पहुंचाओ वहां सिया मा को शिरी रगुनंदन की चाया में फैलाओ अपनी प्रवुता को रावन बोला मौन हो अधिक न कर वकवाद चोर है सीना जोर है और बनाए उसाद है धाक धरन से गगन तलक यह उदै आस्त कुल मुझही में आग्याकारी है सुर्य चंद वैवव समस्त मुझही में है तुक मेरी त्योरी चड़ने से यह भुवन चौदों डरते हैं ग्रहकाल सुरेश कुविर वरण मेरे घर पानी भरते हैं सो बड़ी हसी आती मुझह को यह उट पटांग तेरी सुनकर उस अदमत पस्वी भच्चे को किस तरह बखाने चुन-चुन कर ओ वानर तू कुस किस ध्यान में है मालिक को अपने समझा ले उस वानर वाले तपसी से क्या डर जाएं लंका वाले वीर अंजनी लाल के रक्त हो गए ने बाव दवा के क्रोध के बोले ऐसे वैन तूने जो उनको अदम कहा सो शान नहीं कुछ गटती है कितनी ही फैंके खाक कोई सूरज पर नहीं पहुचती है आ गए मृत्य के दिन समीप तू इसी लिए सठी आए गया कहना मेरा बेकार है सब तू तो सच मुच गोर आए गया मेरा मेरा जो वकता है सो कुछ भी काम नाएगा तू मुठी मूंद आया है और हात बसारे जाएगा शिरी राम चंद्र को ध्याएगा यतो देव बधूती निर्खेंगी और अंधकार में भरा रहा तो लाश प्यमक की भिनकेंगी रावन से महराज को कहां इसकदर ताब क्रोध युक्त हो कर वही दिया जवाब शिताब ए मेरे योधाओ देखो बानर पूरा बतवादी है देखने में सीधा सादा है वास्तव में पूर्ण पसादी है सच मुच घमंड में भूला है उन दोनों तपसी बच्चों के सिर इस कातन से अलग करो सामने हमारी आँखों के पिंच गई वीसियों तलवारे चाहा हनुमत परवार करें बालों पर उने उठाले वे उपर तीरों की मार करें तभी अचानक आ गए महा मिवेशन राई बोले ठहरो हो रहा यह कैसा अन्याई शिरी महाराज कुछ सोचो तो सब जगे दूत की माफी है तुम न्याई वान कहलाते हो यह कितनी वे इनसाफी है यह राजसबा है यह भाई अन्याई न यहां की जिएगा यदि दंड ही देना है इसको तो कोई और दी जिएगा अब तो सब कहने लगे ठीक बजा है राए तब दशकंदर ने कहा तो हो फिर अन्य उपाई बे पूछे पूँच से वानर ने क्यों भाग उजाडा सारा है इसलिए निपुंचा करो इसे बस यह परमान हमारा है गी तेल से भीगे हुए वस्त्रवंद वादो पूँच में वानर की फिर आग जरा सी थोड़ी सी लगवादो पूँच में वानर की जब जली पूँच से जाएगा तो स्वामी को उकसाएगा लड़ने के लिए तपसियों को अतिशी गर त्यार कराएगा सुनकर ऐसी आगया हां से बली हनुआन आगा पीछा सोचता नहीं है यह नादान हेश्रस्वती शारद माता तू आज सहाए हुई बेशक अब नाचन चाके मैं इसको सब इसकी खोदूँगा अकवत राजा अग्या बश आग्या कारी एह सारी रचना रचते थे घर घर से तेल वस्त्र आके बानर की पूच पे बंदते थे लंका में खासा को तुक था बुड़े बच्चे सब हसते थे इस ओर पवन सुत हनुमान कुछ अपनी लीला करते थे बेवस्त्र लगाते जाते थे यह पूँच बढाते जाते थे पुल शहर के कपडे लगा दिये पर छोर न उसका पाते थे लंका में हाहा कार हुआ काला पीला रोगन न रहा बस्त्रों का हुआ दिवाला वें मुर्दों के लिए कपन न रहा बस्त्रों का हुआ दिवाला वें मुर्दों के लिए कपन न रहा बच्चे भूढे और करुण हुए इकठे आए किलवाडे करने लगे डोल बजाए बजाए अंधों को क्या थी खवर सुख में दुख की लाग सारा नगर गुमाए के पूँच में दे दियाग बूढे बजुर्ग जो कहते हैं आती वेह मसल यहां पर है कांसी सब रोगों की जड़ है और हसी लडाई का घर है शीरी राम चंद्र की प्रभुता को अंधे रजनी चर क्या जाने बजरंग वली की लीला को मत वाले निस्चर क्या जाने रजनी के जाते ही तुरंत ज्यूं अरुण वरण मारतांड उठे त्यूं आग पूँच में लगते ही अनुमत हो पर्म प्रचंड उठे अत्यास कर दुर्ग पैं पहुँचे पवन कुमार पृत्वी और अकाश में छाया शब्द पार लंका में बिजली सीचम की फिरगन सागन नन गोर हुआ आकार वड़ा जब यांधी साथो हाहा जारों होर हुआ कटि कमट कसक फान उर्ग फसक दिग पाल कसक हम इमिक्रांती हुई आहिगन कपत गिरिधर निदस अति प्रवल प्रल्य जिमि ब्रांती हुई बल पड़ी हवाएं उन चास तरु तूट तूट कर गिरते थे आकाश पताल आकाश धरात लेक हुआ अंजनी लाल यूं बढ़ते थे इस भी शण आकार में रहे कुछ समय बीर दीरग किया फिर पूँच को लगु कर लिया शरीर चड़के उन कनक कंगूरों पैकलशों को ढाने लगे बली फिर एक जगए पर बैठ गए और पूँच गुमाने लगे बली सब हरी के द्रोही असुरों को करनी का फल दिखलाते थे कौतुक था जारों और गुम जलतों को और जलाते थे साए साए बढ़ने लगा पावत का विस्तार धाए धाए जलने लगा सुरों का घर द्वार बवनों में धक धक आगल गी नर नारी व्याकुल फिरते थे चेती प्रचंड चंडी ऐसी ग्री खंड खंड वो गिरते थे जब यूपर को लपटे उठी चल तारत रुका दिवाकर का सारा त्रिकूट गिरिभवक उठा जल लगा खौलने सागर का पती को नारी बेटे को मा ग्रज को अन्ज बुलाते थे सब लंका वाले रो रो के यूँ हाहा कार मचाते थे बोल सिया पति राम चंडर की जै पवन सुत हनुमान की जै